किसी को अस्थमा है, सांस लेने में दिक्कत है तो ये है मेडटेक का हैंडीनेब स्मार्ट nebulizer. मैंने पहले भी मेडटेक ब्रांड का बीपी मॉनिटर को यूज़ किया था और उसका एक्यूरेसी 99% था। इसीलिए फिर से जब मुझे एक nebulizer का ज़रूरत था तो मैं मेडटेक ब्रांड का ही जो nebulizer है उसको अमेजन से ऑर्डर किया। और ये जो हैंडीनेब स्मार्ट nebulizer है इसमें कुछ खास फीचर है जो मैं आपको वीडियो के अंदर बताने वाला हूं। लेकिन उससे पहले देख लेते इसके पैकेज के अंदर हमें क्या-क्या चीज़ें मिल जाता है। तो पहले हमें जो नेबुलाइजेशन के किट वगैरह है वो सारे मिल जाते हैं। इस किट में आपको बहुत सारे चीज़ मिलेंगे। देखिए ये जो मेडिसिन चेम्बर है मेन वाला, ये आपको मिल जाता है और ये टू पार्ट में है, ये ऐसा टू पार्ट में ये आपको मिल जाता है। और यहाँ दो mask आपको मिलता है, एक बच्चों के लिए mask मिलता है और एक आपका एडल्ट mask इसमें आपको मिल जाता है। अगर कोई मुंह पे लगा के यूज़ करना चाहे तो उसके लिए ये भी आपको मिल जाता है, इसमें mask को यूज़ नहीं करना पड़ता है। और ये एक पाइप मिल जाता है। अब इन सारी चीज़ों को छोड़ के भी जो मेन हम लोगों का मॉड्यूल है वो है nebulizer. तो ये इन लोगों का सबसे बढ़िया जो nebulizer है ये हैंडीनेब nebulizer इसके अंदर मिलता है। अब मैं आपको इस nebulizer का बॉडी में क्या-क्या फीचर आपको मिलता है वो बता देता हूँ। यहाँ पे आपको मेन नेबुलाइजेशन के लिए जो पाइप है उसको अटैच करना है और यहाँ पे पीछे की तरफ इसका स्विच है, ये इसका पावर कॉर्ड है। बैक के साइड में आपको यहाँ पे इसको हैंग करने के लिए की होल मिल जाता है। साइड में आपका एयर वेंट है, यहाँ पे आपको जो फैन है उसको क्लियरली विजिबल मिलेगा और यहाँ से जो एयर है वो निकल जाएगा। बहुत अच्छे क्वालिटी का प्लास्टिक से भी ये बना है, बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है इस। अब इसके साथ साथ इसमें और भी कुछ है। ये आपका जो मेन मैनुअल है ये इसके अंदर आपको मिल जाता है। को एक क्यूआर कोड रिव्यू कार्ड मिलता है। और सबसे बढ़िया जो चीज़ है आपको वॉल पे हैंगिंग करने के लिए यहाँ पे स्क्रू वगैरह मिलता है। और जो फिल्टर आप साफ़ करोगे, फिल्टर को साफ़ करने के बाद अगर वो नहीं चलता है तो दूसरा फिल्टर भी यहाँ पे आपको दिया गया है, एक्स्ट्रा फिल्टर्स वगैरह। अब दोस्तों ये जो nebulizer है इसमें कुछ कुछ खास फीचर है, जैसे कि इसका जो मोटर है उसको बनाने के लिए दो बॉल बेयरिंग की जगह तीन बॉल बेयरिंग का यूज़ किया गया है, जिससे ये और स्मूथ चले। इसमें आपका पिस्टन compressor यूज़ किया गया है जो कि बहुत लॉन्ग लास्टिंग है। दूसरे nebulizer जहां पे ख़त्म हो जाता है या ख़राब हो जाता है, ये उससे भी बहुत ज़्यादा दिन तक आपका लास्टिंग करता है। इस nebulizer का वेंटिलेशन बहुत अच्छा है। इसका साइड में आप देख सकते हो फैन भी आपको विजिबल होगा और जो जाली है वो भी बहुत अच्छी तरह विजिबल होगा, जिससे ये nebulizer बहुत जल्दी से गर्म नहीं होता है। इसमें जो मेडिसिन चेम्बर है वो टू पार्ट में डिवाइडेड है, जिससे कि बहुत अच्छी तरह आप मेडिसिन को इसमें इस्तेमाल कर सको और बहुत आसानी से इसमें मेडिसिन देने के बाद उसको साफ भी आप कर सको। देखिए दोस्तों, nebulizer को एक्स्ट्रा सेफ्टी फीचर देने के लिए इसमें आपका फ्यूज़ दिया गया है। अगर कभी भी इसका फ्यूज़ कट जाता है तो फ्यूज़ रिप्लेस करने से nebulizer फिर से चालू हो जाएगा। इसमें आपका जो हैंडल दिया गया है उससे आप इसको किसी जगह पे आसानी से कैरी भी कर सकते हो। इस nebulizer में आपको वॉल माउंटिंग फीचर मिल जाता है, जिससे आप आसानी से इसको किसी वॉल में माउंट करके रख सकते हो। आपका नीचे किसी जगह पे या चेयर में आपको जगह देना नहीं पड़ेगा, वॉल पे आप इसको सीधा लगा के रख सकते हो। वैसे देखा जाए तो इसका डिजाइन बहुत compact और सुंदर है और इसके साथ आपको चाइल्ड mask और एडल्ट mask दोनों ही आपको मिल जाता है। नॉइज लेवल कम है इसका और सबसे बढ़िया बात ये मेड इन इंडिया प्रोडक्ट है। अब इस nebulizer machine को कैसे आपको यूज करना है वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो पाइप का नोजल है, एक नोजल को आपको यहाँ पे इंस्टॉल करना है और ये आपका जो मेन मेडिसिन चेम्बर है, यहाँ पे आपको जो रेस्पुल्स वगैरह डॉक्टर से मिलेगा उसको यहाँ पे डालना है। तो मैं यहाँ पे अभी क्लीन पानी डाल के आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे नॉर्मल क्लीन पानी आप डाल सकते हो। यहाँ पे आपको जो रेस्पुल्स मिलते हैं अलग-अलग टाइप के, उसको यहाँ पे डालना है और इसका जो लॉक है उसको लॉक कर देना है और यहाँ पे इसके नीचे की तरफ आपको ये जो पाइप है इसको अटैच कर देना है। ठीक है, तो ये यहाँ पे नीचे अटैच हो गया। अब कोई वाला भी mask आप ले सकते हो, अगर आप एडल्ट हो तो एडल्ट वाला भी mask लोगे और इसको यहाँ पे आपको अटैच कर देना है बस, और कुछ आपको नहीं करना है। कोई रॉकेट साइंस इसमें आपका नहीं है। अब ये किड mask और इस सीटी को हम लोग हटा देते हैं और ये देखिए इसके पीछे की तरफ आपको एक स्विच मिल जाता है। और अभी हम लोग nebulizer को इलेक्ट्रिक सॉकेट में डालेंगे और पीछे वाला जो स्विच है उसको ऑन कर देंगे। देखिए जब भी हम लोग ऑन करेंगे यहाँ से वेपर की तरह जो मेडिसिन आपने दिया है वो निकलता रहेगा। आप इस mask को पेशेंट को इस बैंड की मदद से उनके फेस में अटैच कर सकते हो। तो ऐसे आप नेबुलाइजेशन कर सकते हो। ये कुछ ऐसा लगेगा, ऐसे आप ऐसे मुंह में रहेंगे, ठीक ऐसे ही आपका नेबुलाइजेशन होता है। और ये जो मशीन है इसका साउंड बहुत ही लो साउंड है। आपको सुनाई दे रहा है कि यहाँ नेबुलाइजेशन का साउंड आ रहा है, लेकिन जो मशीन है उसका कुछ भी उतना साउंड नहीं है। अब दोस्तों यहाँ पे नेबुलाइजेशन के बारे में मैं कुछ जानकारी आपको देना चाहता हूँ। देखिए नेबुलाइजेशन क्यों किया जाता है? अगर किसी को अस्थमा है, सांस लेने में दिक्कत है तो उनको नेबुलाइजेशन किया जाता है। अब नेबुलाइजेशन करने से क्या होता है, आपके सांस का जो नाली है, जो फेफड़े में जो नाली वगैरह होता है वो खुल जाते हैं। क्या होता है, उनमें जो फाइब्रोसिस वगैरह हो जाते हैं और वो जो नाली है वो बहुत छोटा हो जाता है। जब आप इसमें मेडिसिन लगा के जो नेबुलाइजेशन करते हो तो जो नाली वगैरह है वो ब्रोंकोडायलेटर जो होता है वो उसको खोल देता है। अब इसमें क्या यूज़ किया जाता है, ज़्यादातर डॉक्टर आपको फोराकॉर्ट वगैरह यूज़ करते हैं और कभी-कभी जो आपके सांस के नाली है उसमें इन्फ्लामेशन होता है तब वहाँ पे बुडेकोर्ट, डुओलिन और लिवोलिन जैसे जो मेडिसिन है उसको यूज़ किया जाता है। देखिए जिन पेशेंट को सांस लेने में दिक्कत होते हैं उनको नेबुलाइजेशन किया जाता है और नेबुलाइजेशन करने से क्या होता है, सांस की जो नालियाँ है वो जल्दी से खुल जाते हैं और उनको तब वो दिक्कत टेम्पोररीली महसूस नहीं होता है। वारंटी के बारे में बात करें तो दोस्तों इसमें दो साल का वारंटी दिया गया है, लेकिन जो एक्स्ट्रा एक्सेसरीज है उसमें कोई वारंटी नहीं, उसको आपको टाइम टू टाइम रिप्लेस करना पड़ता है।
और इसमें फ्री पिकअप और फ्री डिलीवरी का ऑप्शन भी है। अगर कोई भी प्रॉब्लम होता है तो कंपनी आपके घर से इसको फ्री पिकअप करेगा, फ्री आपको डिलीवरी भी कर देगा। प्राइस की बात करें तो इसका एमआरपी है 1625, लेकिन अमेजन पे ये आपको बहुत अच्छे डिस्काउंट पे मिल जाएगा। दूसरे जितने भी आपको nebulizer machine मिलेगा उससे तो ये आपको अच्छा खासा दाम पे मिलने वाला है। आप नीचे जो लिंक दिया है वहां पे क्लिक करके इसका जो प्राइस है, लेटेस्ट प्राइस है, उसको चेक कर सकते हो। तो दोस्तों आशा करता हूं nebulizer machine के बारे में आपके मन में कोई भी डाउट था तो मैंने शायद उसको क्लियर कर दिया होगा। अगर क्लियर कर दिया या क्लियर नहीं कर दिया वो कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर कोई भी डाउट आपके मन में है तो उसको भी आप कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन करके मुझसे पूछ सकते हो। आपके पास पहले से ही कोई nebulizer machine है तो उसका नाम आप कमेंट में मेंशन कर सकते हो, तो व्यूअर्स को उससे भी फायदा मिलेगा। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके जाने में कोई खराबी नहीं है, और अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना। मिलते हैं ऐसे ही किसी नए वीडियो के साथ।